Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो कोई भी शादी हो, सगाई हो, तीज त्यौहार हो, फंक्शन हो, तो इस तरह की ट्रे में श्रृंगार पैक करके भेजा जाता है। तो इसे हम घर पर भी बड़ी आसानी से बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने यह दो तरह की ट्रे ली है। यह थोड़ी बड़ी ट्रे है और इसके पास जो पड़ी है वह थोड़ी छोटी है और गोल छाबड़ी आती है, टोकरी बोलते हैं, उसमें भी आप पैक कर सकते हैं। तो इसे आप घर पर आसानी से कैसे बना सकते हैं या पैक कैसे कर सकते हैं वो मैं आज आपको दिखाऊंगी। तो इस थाली में जो ये सामान है ये सब श्रृंगार का सामान है। सामान ये अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं, जो कंपनी आपको पसंद होती है उस कंपनी का ले सकते हैं। लगभग इसमें पूरा सामान है। तो इसे पैक करना बहुत ही आसान होता है और आप अगर मार्केट में जाएंगे ये सब पैक करवाने या लाने के लिए तो ये वो आपको महंगा पड़ेगा। तो इसे आप घर पर आसानी से कैसे पैक कर सकते हैं, तो मैं ये वाली ट्रे पैक करके दिखाऊंगी। यह बाज़ार में आपको सौ, डेढ़ सौ या दो सौ के अंदर मिल जाएगी खाली ट्रे। तो इसमें हम सामान पैक करेंगे। तो जैसे इसमें सामान आता है वैसे आप बराबर रख कर देख लें। और इस तरह की ट्रे जब भी आप पैक करें तो आपको बड़ा बड़ा साइज़ का सामान नहीं लेना है, मीडियम साइज़ का सामान लेना है। कंपनी आप अपनी पसंद के हिसाब से ले सकते हैं। यही फ़ायदा होता है घर पर पैक करने का कि आप अपनी पसंद की कंपनी का सामान ले सकते हैं, अपनी पसंद की साइज़ का सामान ले सकते हैं और आपको कौन सी चीज़ डालनी है इसमें, कौन सी नहीं डालनी है, वो आप अपनी पसंद के हिसाब से कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारा सामान इसमें जमा रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रीम है, परफ्यूम है, शैम्पू है, पाउडर है, फेस वॉश है, साबुन है, सिंदूर है, कंघी है और टूथब्रश और टूथपेस्ट सब है। आप चाहें तो इसमें फेस पैक जो आता है वो, फेस पाउडर आता है, फाउंडेशन आता है, अपनी पसंद से जो चाहे आप इसमें सामान डालें। और साइज़ आप मीडियम ही रखें क्योंकि ज़्यादा बड़ा साइज़ लेंगे तो फिर इसमें आना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो देख लें कैसे कौन सा सामान किधर आता है किधर नहीं आता है, वो आप अपने हिसाब से जमा कर देख लें। पहले आपको अच्छी तरह से पूरा सामान इस ट्रे में जमाना है, क्योंकि अगर सामान बहुत ज़्यादा ऊंचा रहा तो फिर इसके ऊपर प्लास्टिक लगाने में प्रॉब्लम होगी और फिर हम कहीं ले जाते हैं, रखते हैं, करते हैं तो वो उससे प्लास्टिक भी फट जाता है। तो सामान आपको बराबर रखना है, ज़्यादा ऊंचा नहीं रखना है कि वो ट्रे के जो ये बाउंड्री है उससे भी बाहर है, वैसा नहीं रखना है। तो इसमें मैंने कांच रखा है, हेयर ऑयल रखा है, मेहंदी पाउडर रखा है। आप चाहें तो मेहंदी का कौन भी रख सकते हैं। नेल पॉलिश रखी है, लिपस्टिक रखी है और चूड़ियाँ रखी है और ये हेयर बैंड है और ये रुमाल है। तो इसमें हम रुमाल आप ज़रूर रखें।
तो पहले मैंने इस तरह से समेट कर रखा, लेकिन ये वो मलमल का है तो सॉफ्ट बहुत है, ये बाहर आ रहा था, ये ट्रे की जो बाउंड्री उससे भी बाहर आ रहा था। तो मैं वापस से इसको समेट कर अच्छी तरह से करके साइड में डालूँगी। देखिए मैंने पहले चूड़ियों के अंदर डाला लेकिन नहीं आ रहा है, तो अब मैं वापस से इसको अच्छी तरह से समेट कर साइड में डालूँगी जिससे कि यह बाहर नहीं आए। तो आपको इस चीज़ का ही खास ख्याल रखना है कि सामान ज़्यादा बड़ा नहीं लें और आपकी जो ट्रे है उसकी बाउंड्री से ऊपर सामान नहीं आना चाहिए। तो ये देखिए मैं यहाँ पर इस तरह से इसको लंबा कर दूँगी जिससे कि यह बराबर बैठ जाए और जो हेयर बैंड है उसे मैं चूड़ियों के अंदर रख दूँगी। तो सामान सारा आपके सामने दिखना चाहिए। और ये है बिंदी का पैकेट। तो घर पर पैक करने का फ़ायदा ही यही है कि आप अपनी पसंद का सामान ले सकते हैं और आपका जो इसमें रेट है वो भी कम लगेगी। वरना अगर 500 की ट्रे आप समझ लें आप घर पर बना सकते हैं, वही ट्रे आपको मार्केट में कम से कम 700-800 में पड़ेगी। तो आप ट्रे अपनी पसंद के हिसाब से ख़रीद के ले आएँ और सामान भी आप अपनी पसंद के हिसाब से जो सामान आपको चाहिए वो ख़रीद कर ले आएँ और इस तरह से आप घर में आसानी से पैक कर दें। नहीं तो आपको ट्रे पैक करवाने के लिए बाज़ार में जाना पड़ता है, टाइम भी वेस्ट होता है और पैसे भी ज़्यादा लगते हैं। तो आप ट्रे ख़रीद लीजिए, सामान ख़रीद लीजिए और घर पर पैक कर दीजिए, तो काम भी फटाफट हो जाएगा और आपके पैसे भी बच जाएंगे। तो इसमें सारा सामान अच्छी तरह से जमा लिया है और अब जो ये सेलो टेप होती है उससे हम इसको अच्छी तरह से चिपका देंगे। तो देख सकते हैं आप, एक हाथ से मैं सेलो टेप खींच रही हूँ और दूसरे हाथ की अंगुलियाँ और अंगूठे से टेप को दबा रही हूँ ताकि कि ये जो सेलो टेप है सामान पर अच्छी तरह से चिपक जाए, वरना सामान हिल जाएगा। हमें इस तरह से अच्छी तरह से पैक करना है कि अगर ट्रे कहीं जाते हैं ले जाते हैं तो हिलती है या सीधी उल्टी होती है तो उसका सामान जो है वो इधर उधर खिसके नहीं और बिखरे नहीं। तो ये देखिए, आप देखें मैं किस तरह से सेलो टेप इस पर चिपका रही हूँ ताकि सामान पर अच्छी तरह से चिपक जाए। तो यहाँ पर पहले तो मैंने दो तरह से चिपकाई, फिर ऊपर की साइड से लेकर नीचे की तरफ से भी देखिए आप, इस तरह से मैं अंगूठे से दबाकर पूरे सामान पर टेप को अच्छी तरह से चिपका रही हूँ, जिससे कि हमारा सामान बिल्कुल भी नहीं हिलेगा। एक तरफ से यहाँ से भी चिपका देंगे। कोई भी फंक्शन होता है, घर में छोटा मोटा फंक्शन होता है, यहाँ पर राजस्थान में तो हर फंक्शन में इस तरह की ट्रे भेजी जाती है, चाहे वो तीज त्यौहार हो, चाहे शादी हो, चाहे कुछ भी हो। तो एक बार मैं फिर से बीच में भी चिपका रही हूँ जिससे कि मुझे पक्का भरोसा हो जाए कि यार सामान अच्छी तरह से चिपक जाएगा और हिलेगा नहीं। तो मैंने तीन तरह से यहाँ से चिपकाई और ऊपर की तरफ से दो तरफ की चिपकाई। तो अब देख लीजिए आप, सामान हमारा अच्छी तरह से जम गया। आपको सही लगना चाहिए कि हाँ अब सामान हिलेगा नहीं और सामान अच्छी तरह से पैक हो गया। देखिए मैं इसको हिलाकर चेक कर रही हूँ कि सामान कुछ हिल तो नहीं रहा या गिर तो नहीं रहा है। अब हम इस पर प्लास्टिक चिपकाएंगे। अगर बड़ी प्लास्टिक हो जिसके के अंदर ये पूरी ट्रे आ जाए तो उसके अंदर डालकर चिपका दे, लेकिन मेरे पास इतनी बड़ी नहीं थी। तो जो हम सूट पैक करते हैं वही मैंने प्लास्टिक ली है। और देखिए पहले तो मैं चार तरफ से इसको सेलो टेप से चिपका दूंगी और फिर चारों तरफ से अच्छी तरह से जहाँ से सलवटें लगेगी वहाँ पर से इसी तरह सेलो टेप से करके अच्छी तरह से इसको टाइट चिपकाना है ताकि प्लास्टिक जो हमारा है वो खुले नहीं। बहुत ही आसान होता है, बस आप एक बार इस इस तरह से देखकर प्रैक्टिस करेंगे बनाने की घर पर तो बहुत ही आसानी से ये ट्रे पैक हो जाती है और ज़्यादा परे, परेशान होने वाली बात भी नहीं है। आप अपने पसंद का सामान लेकर एक बार दो बार थोड़ा बहुत गड़बड़ होगा, लेकिन आप जब भी लगातार इसको एक दो बार पैक करेंगे आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और जब भी ज़रूरत पड़ेगी आपको बाज़ार भागने की ज़रूरत नहीं रहेगी, किसी से करवाने की ज़रूरत नहीं रहेगी, घर पर आप आसानी से इसे इस तरह से पैक कर देंगे। तो मैंने इसको अच्छी तरह से चारों तरफ से पैक कर दिया। देखिए आप, मैं इसको इस तरह से हिला रही हूँ, लेकिन ये देखिए सामान बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है। तो एकदम बराबर सामान भी बैठा हुआ है और ट्रे भी एकदम हमारी तैयार हो गई है। तो बहुत ही आसान है, देख सकते हैं आप। आप एक दो बार इस तरह से करेंगे आप भी इस तरह से ट्रे को पैक करना सीख जाएंगे। और कोई भी फंक्शन हो, शादी हो, तीज त्यौहार हो, कहीं पर भी आपको भेजना होता है तो बेझिझक आप इस तरह से इसको तैयार कर लेंगे। और देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है पैक करिए हुए और बहुत ही इजी है। आप इसकी जगह गोल वाली भी ले सकते हैं, चौकोर वाली भी ले सकते हैं, बड़ी भी ले सकते हैं। तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।